तो शॉर्ट रन और मीडियम रन में हम डिफरेंस की बात करें, कंक्लूशन, मॉनेटरी एक्स्पेंशन जब होता है तब आउटपुट लेवल, मॉनेटरी एक्स्पेंशन के केस में, शॉर्ट रन में, आउटपुट लेवल भी बढ़ता है, इंटरस्ट रेट घड़ता है, और प्राइस लेवल भी बढ़ता है, ठीक है, मॉनेटरी एक्स्पेंशन, पर मीडियम रन में, मॉनेटरी एक्स्पेंशन में, आउटपुट लेवल में कोई चीन नहीं होता, इंटरस्ट में भी कोई चीन नहीं होता, प्राइस लेवल तो बढ़ता ही है monetary expansion में दोनों case में पर deficit reduction की बात करें तो price level जो है वो short run में हो या medium run हो deficit reduction में decrease होता है कौन price level decrease होता है और interest rate भी decrease होता है decrease होता है और output level decrease होता है short run में medium run में तो कोई effect होता ही नहीं है output level में ओके लो बाती है